Hello everyone, welcome to my channel GSD SIR. सभी को मेरा चैनल GSD SIR में स्वागत करता हूं। तो सभी जो भी माइनिंग फील्ड से रिलेटेड है और माइनिंग या माइंस से, से रिलेटेड है, उन सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। एक Notification आया है DGMS की तरफ से रिगार्डिंग आपका जो Competency Exam हो रहा है, डिफरेंट Competency Exam, उसमें क्या क्या सा नया मेथड इंट्रोड्यूस किया गया है, जो पुराना था उसे क्या क्या सब्सटीट्यूट किया गया है, जो रेगुलेशन आया है एक Notification, तो उसको इस वीडियो में हम डिटेल देखेंगे कि आपका जैसे ही मैं बोल दे रहा हूँ कि कौन सा अब पहले ओरल टेस्ट था, कौन सा में अभी ओरल टेस्ट नहीं है, और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, क्वेश्चन क्या होगा, और सब डिटेल चीज़ हम डिस्कस करेंगे उससे रिलेटेड। तो वीडियो को आप स्किप मत करके पूरा डिटेल वीडियो को देखिए, सो that information आपको मिल पाएगा। और चैनल में नए और चैनल में नए हैं तो ऐसे ही माइनिंग रिलेटेड जॉब Notification और माइनिंग रिलेटेड न्यूज़ के लिए और वीडियो लेक्चरर के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, सो that आपको Notification जल्दी से जल्दी पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जो Notification आया है DGMS की तरफ से, आपका ministry of labour and employment, ये Notification आया है। देखिए कब आया है, इलेवेंथ अगस्त 2021 को, जिसमें बोला गया है ये कि आपका CMR रेगुलेशन के हिसाब से जो आपका CM प्रोविज़न 12(1 एंड 12(4 में है, और ये, ये जो लॉ नया लाया है, लाया गया है, ये रेगुलेशन जो नया लाया गया है, इसमें क्या होगा, जनरली जितना भी हम लोगों का Certificate ग्रांट होता है और एग्ज़ाम कंडक्ट होता है मैनेजर Certificate के लिए, ये मैनेजर Certificate का हम बात कर रहे हैं अभी, मैनेजर Certificate Competency के लिए, तो जो सब क्लॉज दिए, दिया गया हुआ है ये सब जनरली कुछ ओमिट हुआ है और कुछ नया आया है। तो डिटेल देखेंगे कि प्रीवियसली क्या था। तो ये जो byelaw आया था एक आपका, ये जो Notification आया था देखिए 14 सितंबर 2018 को, उसको ये सब्सटीट्यूट कर रहा है, उसको ये, ये वाला क्लॉज उसको सब्सटीट्यूट कर रहा है। तो वन बाय वन देखते हैं कि डिटेल क्या क्या हुआ है। तो फर्स्ट जो हम लोग का है देखिए, सो ये हम देख रहे हैं, ये हम किसके लिए देख रहे हैं, मैनेजर Certificate के लिए देख रहे हैं। ये देखिए इसमें क्लॉज दिया गया है, ये अभी जो चेंजेस हुआ है, और ये अर्लियर जो था एज पर byelaw जो 14 सितंबर 2018 को जो रिलीज हुआ था। तो अभी 1.3 में जो चेंज हुआ है, पहले था क्या है, कोई भी वर्कर मान लीजिए, कोई भी वर्कर आपका एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए, लेस देन 3 मंथ नहीं होगा उसको, और कोई ऑफिशियल होगा, अप्रेंटिस होगा तो उसको मिनिमम 1 मंथ का कंटिन्यूस एक्सपीरियंस 1 मंथ का वो उसके लिए एलिजिबल होता है, उसको कंसिडर हम लोग कर सकते थे। लेकिन अभी क्या हुआ, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस वो लेस देन 1 वीक नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा तो उसको वो कंसिडर करेंगे। तो ये हम लोगों का ये चेंज हुआ है 1.3 क्लॉज में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका 1.8 में क्या दिया गया है कि experience obtain obtain in actual mining operation under any designation. जो एक्चुअल माइनिंग ऑपरेशन में रिलेटेड में कोई एक्सपीरियंस काम कर रहा है एक्चुअल माइनिंग ऑपरेशन बोलने से, और वो एनी डेजिग्नेशन जो कि सुपरवाइज़र हो सकता है, assistant supervisor, engineer, assistant Sirdar, worker training, वो लोग क्या करेगा, डिग्री और डिप्लोमा करने के बाद माइनिंग में उन लोगों को भी ट्रीटेड किया जाएगा पीजीपीटी की तरह, ठीक है। कोई भी माइनिंग में सपोज ऑपरेशन, माइनिंग ऑपरेशन में आपका रिलेटेड है एक्सपीरियंस उसका, सुपरवाइजर, असिस्टेंट सुपरवाइजर, इंजीनियर या assistant overman Sirdar, assistant Sirdar, worker training, तो वो लोग degree diploma in mining में कर लेगा, तो उसके बाद वो पीजीपीटी की तरह ट्रीटेड किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइप ऑफ एग्जामिनेशन में क्या चेंजेस हुआ है देखते हैं। इस क्लॉज में जो एग्जामिनेशन टाइप ऑफ एग्जामिनेशन में जब से जो सबसे मेजर चेंजेस हुआ है, जिसमें ज़्यादातर करप्शन बहुत होता था और आप लोग भी बहुत फील किए होंगे, तो वो नहीं हुआ है। यहाँ पे उसको लोग उठा दिए हैं, बहुत अच्छा चीज़ किया है DGMS ये। तो इसमें क्या बोला गया है, पहले देखिए था क्या, पहले भी सीबीटी था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट 2 आवर का था और उसके साथ ओरल टेस्ट था, देखिए ओरल टेस्ट था। लेकिन अभी क्या हुआ है, ये टेस्ट को 3 आवर्स का किया गया, 3 घंटा 3 आवर्स का, और ओरल टेस्ट नहीं है, ठीक है। ओरल टेस्ट आपको देना नहीं पड़ेगा, खाली 3 घंटे का आपको सिर्फ क्या देना है, आपको सिर्फ सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड जो भी आपका सिलेबस पर सिलेबस जो भी है उसके, उसको, उसके रिलेटेड हम 3 घंटा खाली देंगे। तो नेक्स्ट 2.4 में आपका क्लॉज में पहले था 100 मार्क, मैक्सिमम 100 मार्क था, जिसमें से 80 मार्क हम सीबीटी दे रहे थे, और जैसे मैं बोला था यहाँ पे ओरल टेस्ट था तो 20 मार्क का ओरल टेस्ट था। अभी क्या है, अभी तो ओरल टेस्ट नहीं है, तो अभी 150 मार्क ही मैक्सिमम मार्क है, जिसमें से आपको कितना लाना है, देखिए 2.6 जो क्लॉज में उसमें लिखा है कि आप मिनिमम आपको 50% लाना है क्वालिफाइंग करने के लिए, एग्ज़ाम को पास करने के लिए 50% मार्क मतलब 150 से 150 से आपको 75 लाना है, ठीक है। तो अर्लियर क्या था, अर्लियर था आपका कि 50% मैक्सिमम मार्क लाना है आपको, किसमें, सीबीटी जो कंप्यूटर बेस होगा जो कि होगा 40, और आपका 30% मार्क लाना है आपका जो ओरल टेस्ट होगा जो कि है एटलीस्ट 20 out of six, sorry twenty out of 20 कितना 6 लाना है आपको, और दोनों को मिला के आपको 50% लाना है, ठीक है। मतलब आपको 50 मार्क लाना है दोनों को मिला के।
सो अर्लियर क्या था देखेंगे, अर्लियर आपका, अर्लियर था आपका 50% मार्क लाएंगे आप तो आपको पास किया जाएगा एग्जामिनेशन में, मतलब 80 से 40, और जो आपका ओरल में होगा उसमें 30%, सो उसमें आपको 20 से 6, और दोनों को हम देखेंगे तो और क्या होगा, 50% आपको मैक्सिमम मार्क लेना है एग्रीगेट, दोनों को सीबीटी और ओरल टेस्ट को मिला के आपको 50% मार्क लाना था पहले, लेकिन अभी क्या हो गया है, आपको 50% लाने से आप पास हो जाएंगे, प्लस आपको कितना क्या लाना है, 150 से आपको 75 लाना है, ठीक है। तो ये था हम लोगों का जनरली मैनेजर सर्टिफिकेट का कॉम्पिटेंसी के लिए। नेक्स्ट चलिए देखते हैं, नेक्स्ट जो है आपका surveyor Certificate के लिए, examination of surveyor competency certificate के लिए क्या क्या क्लॉज आप लोग का जनरली चेंजेस हुआ है वो देखते हैं। सो ये देखिए, surveyor Certificate competency के लिए आपका क्लॉज अभी क्या है, अभी जो नया वाला आया है अभी जो हम स्टडी कर रहे हैं, और पहले क्या था बायलॉज, तो इसमें भी 1.3 में वही सेम था कि 3 मंथ का आपको मिनिमम वर्कर होने से कंटिन्यूस पीरियड का 3 मंथ का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस चाहिए था, 1 मंथ का ऑफिशियल अप्रेंटिस होने से। और अभी क्या हुआ है, 1 वीक सेम वो 1 वीक हुआ है, जो कि कंसिडर किया जाएगा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपका ज़्यादा होगा, 1 वीक से ज़्यादा होगा। ओके, देन क्लॉज जो हम लोग का सेकंड क्लॉज है, सेकंड क्लॉज जो चेंजेस हुआ है मेजर चेंजेस उसमें है 2.1 जो टाइप ऑफ एग्जामिनेशन में है। इसमें पहले था कि सर्वे वाला जो सर्टिफिकेट, surveyor Certificate के लिए रेस्ट्रिक्टेड के लिए आपका जो टेस्ट हो रहा था उसमें तो दो पेपर था, 2 पेपर था, रिटन पेपर दो ठो पेपर था और ओरल टेस्ट भी था, ठीक है। मेजर चेंजेस है, कोई ओरल टेस्ट नहीं है जैसे कि आप जानते हैं, मैं पहले से बोल रहा हूँ। और सीबीटी होगा 3 घंटे का, 3 आवर का सीबीटी टेस्ट होगा। ओके, देन 1.5 में क्या है, टोटल इसमें मैक्सिमम मार्क कितना होगा, 150 मार्क का सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। पहले क्या था, थर्ट-, 300 मार्क का था, 100, 100 2 पेपर था और एक 100 मार्क का ओरल पेपर था। तो अभी जो कि 150 मार्क का ही आपका होगा 3 आवर्स का। ओके, देन नेक्स्ट जो है आपको कितना मार्क चाहिए इसमें पास होने के लिए, 50% मार्क आपको चाहिए पास होने के लिए 50% मार्क आपको चाहिए मैक्सिमम, ठीक है, जो कि 75 है आउट ऑफ 150। और 40% मार्क आपको लाना था जब पिछला वाला जो था आउट ऑफ 100 ईच में 40%, 40 मार्क 100 से 40 40 लाएंगे। देन आपका जो 40% मार्क होगा ओरल में वो तीन, तीन ठो एग्जामिनर आपको ओरल करेंगे तो 40 में से 16 और 13 में से ट्वेल्व और एक 13 में से 12, तो ये करके आपको लाना था वहीं पे, तो जो कि अभी आपको खाली एक ही एग्ज़ाम होगा 3 आवर्स का सीबीटी, और उसमें आपको 75 लाने से आप पास हो जाएंगे एग्जामिनेशन। ओके, नेक्स्ट चलिए देखते हैं क्या है। और ये उसका सिलेबस है, देखिए surveyor Certificate Competency के लिए कुछ सिलेबस जिसमें जैसे कि आपका EDM, प्लेंटेबल सर्वे और माइन एंड डायल सब उसको डिलीट किया गया है और आपका सिलेबस एक नया वाला सिलेबस आप लोग इसमें दिया गया है जिसके थ्रू आप दे सकते हैं linear measurement, angular measurement, theodolite, total station, control survey, labelling, correlation, national grid, जो ये सब फोटोग्रामेट्री, ये सब आपका सिलेबस में इंक्लूड है। तो ये सब आप इस, इस ये बेसिस में आपको एग्ज़ाम देना है, ठीक है। नेक्स्ट जो एग्जामिनेशन है कॉम्पिटेंसी का वो है Overmen का, Overmen Certificate के लिए। तो following क्लॉज देखेंगे जो जनरली सब्सटीट्यूट हुआ है, क्या क्या हुआ है आपका पहले क्या था, ठीक है। चलिए देखते हैं। सो एग्जामिनेशन Overmen का देखेंगे। ये देखिए Overmen Certificate of Competency के लिए जनरली क्लॉज 1.3 में पहले अभी क्या है, पहले था ये, यहाँ पे भी वही सेम था, 3 मंथ का आपको वर्कर होंगे होने से एक्सपीरियंस चाहिए था और वर्कर अप्रेंटिस का 1 मंथ, यहाँ पे 1 वीक हो, हो गया है। और सीबीटी टेस्ट होगा 2 आवर्स ड्यूरेशन का, कोई ओरल टेस्ट नहीं है, नो ओरल टेस्ट। ओके, यहाँ पहले क्या था, 2 आवर्स ड्यूरेशन का टेस्ट हो रहा था जिसमें ओरल टेस्ट भी था, ठीक है, एक ओरल टेस्ट भी था और एक रिटन टेस्ट भी था, रिटन पेपर था। तो नेक्स्ट क्या चेंजेस हुआ है, टोटल मैक्सिमम मार्क अभी है आपका 100, पहले था वही 100, लेकिन 50 मार्क था आपका रिटन पेपर में और 50 मार्क था ओरल टेस्ट में। पासिंग के लिए आपको अभी 50% इसमें चाहिए, जिसमें से क्या होगा 100 से 50 लाने से वो पास हो जाएगा कोई भी। पहले क्या था, 40% मैक्सिमम मार्क आपको लाना था रिटन एग्जाम में, जो कि था आपका कितना हो जाएगा 50 मार्क से 20, और आपका ओरल में 40% लाना था, जो कि ये आपका दो एग्जामिनर में ईच में 10, 25 से 10 आपको पहले से लाना था। तो ये चेंजेस हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट अभी नेक्स्ट जो notification आपका है कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन किसके लिए, Sirdar Certificate के लिए क्या है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस और टाइप ऑफ एग्जामिनेशन। चलिए देखते हैं क्या चेंजेस हुआ है क्लॉज में।
Sirdar certificate competency के लिए। तो क्लॉज 1.3 में अभी क्या हुआ है, वही वन वीक का आपको एक्सपीरियंस मिनिमम चाहिए और ये पहले था थ्री मंथ वर्कर के लिए और वन मंथ ऑफिशियल अप्रेंटिस के लिए। सीबीटी होगा तो टू आवर्स का, दो घंटे का पहले था और ओरल टेस्ट नहीं है जो इम्पोर्टेंट है। एग्जामिनेशन पहले ओरल ही होता था आपका, इंग्लिश हिंदी में या कोई लैंग्वेज जो कि आपका लोकल लैंग्वेज है उसमें भी आपका होता था। तो ये पहले ओरल, टोटली ओरल ही होता था, अभी कोई ओरल टेस्ट नहीं है, ओनली आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना है। ड्यूरेशन होगा टू आवर्स का, ड्यूरेशन का आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना है, ठीक है। द नेक्स्ट क्या है, मैक्सिमम मार्क कितना होगा इसमें, मैक्सिमम मार्क होगा आपका हंड्रेड, जिसमें पहले था वन फिफ्टी मार्क, ठीक है। और फिफ्टी मार्क का तीन एग्जामिनर आपका थे, तीन एग्जामिनर बैठेंगे तो ईच क्या होगा फिफ्टी फिफ्टी मार्क का आपका वो लेते थे ओरल टेस्ट आपका, ठीक है। देन अभी इसके लिए पास परसेंटेज अभी जो रखा गया है फिफ्टी परसेंट रखा गया है पास परसेंटेज, फिफ्टी परसेंट मतलब फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड। तो अर्लियर क्या था, अर्लियर था आपका not less than forty percent maximum mark जो भी है, एटलीस्ट ट्वेंटी मार्क लेना था आपको ईच फिफ्टी में से, मतलब तीन आदमी बैठा है एग्जामिनर तो फिफ्टी में से ट्वेंटी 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 लाएंगे तो वो ईच सब्जेक्ट में आपको पास है, पास हो जाएंगे। फोर्टी परसेंट लाना था आपको और एग्रीगेट मिला के आपको फिफ्टी लाना था जो कि है आपका सेवेंटी फाइव, तो उसमें सेवेंटी फाइव या उससे ज़्यादा लाएंगे तो वहाँ पे उसको पास हम, हम लोग मानते थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अभी क्या है। नेक्स्ट जो Notification है वो रिगार्डिंग आपका Gas Testing Certificate के रिगार्डिंग है, जिसमें से मैक्सिमम ज़्यादातर लोग बेनिफिटेड होंगे और ज़्यादातर मतलब बच्चे खुश भी होंगे ये बात सुन के, ये न्यूज़ सुन के। मेरे भी कुछ स्टूडेंट है जो जनरली Gas Testing को लेके बहुत परेशान रहते हैं, तो वो लोग भी न्यूज़ सुन के या भी वीडियो देख रहे हैं तो जनरली वो बहुत खुश, उनके लिए बहुत खुशी का बात है कि Gas Testing examination का जो नया रूल आया है ये बहुत ही शानदार और अच्छा रेगुलेशन लाया है DGMS का। तो इसमें जो आपका एप्लीकेशन तो डालना पड़ेगा और अर्लियर जैसे था, तो अभी देखिए क्या चेंजेस हुआ है। पहले तो इसमें कुछ एग्जाम एग्जाम्पशन भी है, वो भी देखेंगे। तो एप्लीकेशन टू बी सपोर्टेड जो दिया, जो अप्लाई करेगा क्लॉज 3.1 में दिया गया है। देखिए ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होगा। एप्लीकेशन जनरली आप देंगे स्कैन कॉपी, ओरिजिनल Certificate और जो भी क्वालिफि-, क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस जो Gas Testing के लिए प्रेस्क्राइब फॉर्मेट में, एज के लिए, एज एविडेंस के लिए आपको देना पड़ेगा, जितना फीस है उसको आपको पेमेंट करना पड़ेगा, original certificate with self attested copy सब आपको सबमिट करना पड़ेगा। और जो मान लीजिए ओरल टेस्ट जो देगा, मतलब ओरल टेस्ट किसके लिए, जो किसके लिए मैं देखा देता हूँ, जो oral examination किसके लिए है, जो पास नहीं होगा सीनियर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन से या इंटरमीडिएट इक्विवेलेंट उससे वो पास नहीं किया होगा और कंप्यूटर के लिए कंप्यूटर में उसको कोई नॉलेज नहीं होगा तो वो जनरली oral examination को दे सकता है। लेकिन बेटर है आप मान लीजिए आपको नॉलेज है कंप्यूटर का और आपने पास किया है तो आप जाइए किसके लिए, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए जाइए, ठीक है। तो ये इनके लिए ओरल टेस्ट है। ओरल टेस्ट के लिए देखिए आपका ओरल टेस्ट के लिए आपको देना पड़ेगा ओरिजिनल Certificate और साउंड हेल्थ कैंडिडेट दो एविडेंस देना पड़ेगा इसके लिए। सेल्फ अटेस्टेड फी जो भी है सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको Certificate का सब जमा करना है, ठीक है। तो ये सब आपको देना है ओरल टेस्ट के लिए। सबसे जो बड़ी चीज़ जो चेंजेस है यहाँ पे देखिए, जो एग्जेम्पशन आया है मतलब छूट छूट जो दिया गया है Gas Testing Certificate को लेकर, कोई मान लीजिए degree या diploma होल्डर है, क्या हुआ है mining engineering से, कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट बिहाफ में जो भी है आपका, उससे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का बिहाफ से कोई भी कॉलेज है जिससे आपका degree diploma किया गया हुआ है, वो वो लोग क्या कर सकता है, उनका उसका प्रोसीजर क्या है, application grant for gas testing certificate exemption किसके बेसिस में मिलेगा आपको, ओरिजिनल Certificate of qualification जो भी है आपको वो देना पड़ेगा और उसके साथ एक Gas Testing प्रैक्टिस एक्सपीरियंस आपका, मतलब उसके बारे में आपको जानते हैं तो उसका फॉर्मेट अभी तक तो कुछ DGMS जारी नहीं किया है, जब भी जब भी जारी करेगा हम उसके बारे में बोलेंगे। तो उसके बारे में उसको उसके वो प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में आपका जो एक्सपीरियंस है Gas Testing का उसको आपको डालना पड़ेगा, एंट्री करके फिलअप करके आपको देना पड़ेगा with original certificate, age proof के लिए और कैरेक्टर Certificate, मेडिकल Certificate, ये सब आपको प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में उस जितना भी फीस है आपको ये डालना पड़ेगा। तो ये बहुत बड़ी खुशी की बात है कि जो Gas Testing का भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो ये जो एग्ज़ाम, जो लोग एग्ज़ाम देगा, एग्ज़ाम के लिए देखिए क्या है, जनरली जो degree diploma mining है उसको तो एग्ज़ाम देना नहीं पड़ेगा, वो लोग खाली प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में जो भी फॉर्मेट जब भी आएगा, जो भी फॉर्मेट DGMS लोग रिसेंटली जो रिलीज करेंगे उसके बेसिस में उसको उनको डालना है prescribe experience with age proof और आपका कंडक्ट Certificate, कैरेक्टर Certificate जो भी है। और एग्जामिनेशन जो लोग देगा उसके लिए देखिए, एग्जामिनेशन के लिए आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, ये सीबीटी टेस्ट होगा जिसमें आपको ये टोटल कितना वन फिफ्टी सॉरी फिफ्टी मार्क का एग्ज़ाम होगा, जिसमें से आपको फिफ्टी परसेंट मार्क लाना है, ट्वेंटी फाइव मार्क लाना है, ठीक है। और आपको नेक्स्ट यदि ओरल, आपको मैं तो बोल दिया ऑलरेडी कि ओरल को किन लोगों को के लिए ओरल है, तो उसके लिए आपका हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज या आप दूसरा कुछ लैंग्वेज है जो कि आपका लोकल लैंग्वेज, उसमें भी ये ओरल टेस्ट हो सकता है। उसमें फिफ्टी मार्क्स मैक्सिमम होगा और थर्टी मार्क वन एग्जामिनर और ट्वेंटी मार्क का वन एग्जाम, दो एग्जामिनर रहेंगे जनरली, ठीक है। और दोनों एग्जामिनर से आपको जनरली fifty percent sorry forty percent आपको मार्क लेना है टू एग्जामिनर से। एक से हो गया बारह तीस से और एक से ट्वेंटी हो गया आठ से, एग्जामिनर टू जो से जो है, और दोनों को मिला के आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए जनरली, जो कि फिफ्टी से twenty five percent. Okay, तो फिफ्टी मार्क्स से ट्वेंटी फाइव मार्क आपको लेना है, जो कि फिफ्टी परसेंट मार्क है। तो अभी देखते हैं इसका सिलेबस क्या क्या है, जनरली सिलेबस में क्या क्या दिया गया है। ये है सिलेबस आपका, सिलेबस देखिए Gas Testing के लिए, और सिलेबस है आपका Gas Testing Competency Certificate के लिए। Occurrence of gas, mines, properties, physiological effect, ये सब आपको पढ़ना है। फिर gas detector, methanometer, multi gas detector, toximeter, monitor system, detection of mine gases, then effect of inflammable gases, क्या इफेक्ट है उसका, percentage difference between combustion and explosion के अंतर क्या डिफरेंस है, principle construction, flame safety lamp का, method of testing inflammable gases का, ठीक है, CMR 2017, mines act 1952 और safety related and presence of inflammable gases, noxious gases related आपको जो ये सब details syllabus आपको स्टडी करना है, ठीक है। और ये डिटेल था आपका ये वीडियो में कि कैसे आपको जनरली कॉम्पिटेंसी जितना भी सर्टिफिकेट क्या क्या अभी चाहिए उसके लिए क्या अपडेट हुआ है। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आप सब समझ पाए। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मिलते हैं नया वीडियो में एक नया कंटेंट के साथ। धन्यवाद।